Hello Friends, Mathematical Concepts में एक बार फिर आपको खुश शाम दीद आज हम बात करेंगे Finite और Infinitely Foldable Polygons के उपर और जो आज मैं आप से लोगों से डिसकस करूँगा ये कुछ Properties Polygons की मैंने खुद ही इनको द्रियाफत किया था आपके हैलने के Find Out किया था नेट के उपर तो मुझे नहीं मिला ऐसा कोई भी material अगर आप लोगों के पास या आप लोगों को कुछ भी नेट के उपर ऐसा मिला तो आप लोगों ने लाजमी comments में मुझे बताना है तो Polygons सब को पता है कि Polygons क्या चीज़े होती है ठीक है Polygons आपके पास close figures होती है ठीक है ऐसी close figures जो planar होती है ठीक है जो एक plane के उपर लाई करती है जैसे कि हमारे पास rhombus हो गया square हो गया ठीक है rectangle हो गया तो यह सारी क्या है हमारे पास? Polygons है तो Polygons की हमें पता है कि line of symmetry होती है मिसाल के दोर पे अगर हमारे पास dus इसके अंदर 4 line of symmetry होती है ठीक है यह वाली line of symmetry तूसरे यह वाली यह तीसरी और यह चोथी इसी तरह से अगर हमारे पास किहों हमारे पास हमारे पास र्क ट्राइंग्ल है राइट आइसोगस लस्ट राइंगल के उस Corn Company अदिर्ट आइसोगस्द्न ट्राइंगल करेंके कर इसमें एक एंगल 90 अधो यह दो साइड जो वो इक्वल होंगे, बेस और जो इसका प्रपेंडिकुलर है वो इक्वल होगा, मिसाल के तोर पे, वन वन, ठीक है, यह ट्राइंगल के है, यह राइट आसोसिलेस ट्राइंगल है, इसकी जो लाइमनोस मिट्री होती है वो, इसके जो एंगल, 90 डिग्री एंगल होता है, उसको बाइसेक करके जाती है, यह वाली, और हाइब बाइसेक करती है, सेंटर से, ठीक है, बाइसेक का मतलब, खुद ही है कि वो सेंटर से उसको कट करती है, तो, यह अब हमारे पास तीन हे तीन ऑब्जेक्ट जो है वो इंटिटएक्ट में वर इउन्फिनाइटक ओलडेवल अब वह मुव्ध कैसे तो वह यह हम देखते हैं उसको भेज़ें का मतलब क्या है देदे प्र श.मुट करना जैसे अ पिसद तो हमारे पास यह जो स्क्वियर है वो क्या बन जाएगा एक रक्टेंगल बन जाएगा अगर हम इस स्क्वियर को इस लाइन ऑफ स्मिट्रिक के क्रोस फोल्ड करते हैं तो फिर क्या यह बन जाएगा फिर भी एक रक्टेंगल ही बनेगा और अगर स्केर को हम इस डागॉनल लाइन ऑफ स्मिट्री के क्रोस फॉल्ड करते हैं तो फिर यह क्या बनेगा तो फिर यह क्या बनेगा क्योंकि स्केर यह दो साइड्स क्या होती है एक्वल होती है ठीक है और यह एंगल क्या होता है 90 होता है तो अगर हम इसको इस डागॉनल पर इस तरआ फोल्ड करें ठीक है तो हमारे पास क्या चीज बनेगी एक रायट को कि आइब आए-स- करेंगा अब हम इन पर आ जाते हैं ये जो तीन हमारे पास चीज़ से यह क्या है और यह राइट आसा ट्राइंगल रेक्टेंगल की लाइन वुस्मिंटरी यह होती है अधिक है मिसालत और पर अब पर अब इस लाइन वस्मिंट्री के क्रोस फोल्ड करते हों तो क्या चीज आएगी हमारे पास इसको हम मतलब यह यह इसकी center line है, ठीक है? इसके पर उस rectangle को fold करते हैं तो हमारे पास एक rectangle आएगा, square भी आ सकता है, ठीक है? मतलब square आएगा तो वो दुबारा यही पर आ जाएगा, पीछे आजाएगा ठीक है? और अगर rectangle आता है तो वो तो अपने उपर ही रहेगा, ठीक है? दुबारा से वो rectangle बन जाएगा एक चीज के ध्यान रखना है कि इसके अंदर जो areas कम ज़्यादा हो रहे हैं हमने उसको नहीं focus करना हम इस चीज के उपर focus कर रहे हैं कि अगर हम किसी object को उसकी line of symmetry के उपर fold करते है ठीक है? तो क्या वो object by definition सेम रहता है या नहीं रहता? मिसाल के तोर पे, अगर मैं इस rectangle को fold किये, ठीक है? तो क्या ये फिर भी rectangle ही रहेगा या कोई और shape बन जाएगी? तो हम इसको कितनी बार fold कर सकते हैं कि ये अपनी definition के उपर काइम रहे? तो rectangle जो है हम उसे infinitely fold कर सकते हैं, ठीक है? उसमें जो line of symmetry या वो फिर भी बरकरार रहे की मिसाल के तोर पे, मैं एक और polygon लेता हूँ, pentagon ये pentagon में line of symmetry इस तरह से होती है अगर आप इसको इस line of symmetry के cross fold करें, तो ये pentagon की shape कुछ ऐसी बन जाएगी अब ये जो object हमारे पास आया है, इस object के अंदर कोई line of symmetry मुझूद नहीं है ठीक है, और इसको हम मजीद fold नहीं कर सकते, क्योंकि हमने जो fold करना है, वो सिरफ और सिरफ लाइन of symmetry के cross fold करना है तो इसका मतलब क्या हुआ, कि ये pentagon क्या चीज है, ये pentagon हमारे पास एक finitely foldable object है foldable की हमने condition क्या रखी हुई है, कि हमने polygon को fold करना है, लेकिन उसकी line of symmetry के cross तो अब यहां से हम देख सकते हैं, तो अब तीसरा case देख लेते हैं, बलकि इसे हम दूसरा case कहेंगे, क्योंकि ये दोनों तो rectangles हैं, और ये कहा है right aso slash triangle अब राइट aso slash triangle के अंदर भी एक line of symmetry होती है, जो कि ये वली है, अगर हम इसको इसके cross fold करें, तो हमारे पास रिजल्ट में, हमारे पास जो इसका result हैगा, वो एक बजीद एक right aso slash triangle होगी, जिसका angle यहां पे 90 degree होगा, ठीक है, अब राइट aso slash triangle है, तो इसका मतलब इसमें इस triangle है, और जो rectangle है, और square, ये तीन polygons ऐसे हैं हमारे पास, जिनको हम जितनी मरतबा भी fold करते जाएं, उनके अंदर line of symmetry कभी भी vanish नहीं होती, दूसरे लफजों में, ये जो तीन objects हैं, ठीक है, अगर हम इसको square को खतम कर दें, और सिरफ rectangle और इसकी बात करें triangle की, तो फिर भ रह लेते हैं, तो ये जो square है हमारे पास, rectangle हो गया, square हो गया, और right, ISO slash triangle, ये जो तीन objects है हमारे पास, ये कि किस category में फाल कर जाएंगे, ये infinite foldable की category में फाल कर जाएंगे, वैसे तो real world के अंदर हम किसी object को infinitely fold नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसका area कम होता जाएगा, लेकिन mathematically हम area के कम होने को ignore कर रहे हैं, हम उस aspect को नहीं देख रहे हैं, हम सिरफ ये देख रहे हैं, कि line of symmetry, जो है वो, preserve किसमे रहती है, तो अगर हम इस rule को follow करें, तो हमारे पास जो तमाम polygons हैं, जितने भी polygons हैं, वो दो categories में divide हो जाते हैं, एक वो, जो finitely foldable हैं, ठीक है, जिनके हम अंदर finite folds produce कर सकते हैं, उसके बाद उनमे line of symmetry जाएंगे, वो बिलकुल खतम हो जाती हैं, और दूसरे वो polygons, जो infinite foldable हैं, तो four sided figures, जैसे कि square हो गया, rectangle हो गया, ठीक है, इनकी total जो sides हैं, वो four है, triangle की sides कितनी three हैं, इस से उपर जितने भी polygons हैं हमारे पास, मिसाल के तोर पे, अब यह हमने देखा pentagon, ठीक है, उसके बाद hexagon, ठीक है, heptagon, आगे चलता जाएं, ठीक है, यह five sided polygons है, यह six sided polygons है, इस तरह seven is, जितनी भी sides हैं, मिसाल के तोर पे आप hexagon को देखें, hexagon में line of symmetry, अगर इस तरह से हम लें, यह इसकी line of symmetry है, अगर हम इसको ऐसे fold करते हैं, इस line of symmetry के cross, तो इसकी जो हमारे पास new figure बनेगी, वो किस तरह से बनेगी, वो कुछ ऐसी figure बनेगी, और इसमें एक मजीद line of symmetry है, वो कौन सी line of symmetry है, ज अगर हम इसको इसके cross fold करते हैं, तो इसमें हमारे पास final shape यह बनती है, अब यह क्या बनने चाहिए है, यह trapezium बनने है, और trapezium एक ऐसी figure है, ठीक है, कि जिसमें हमारे पास कोई भी line of symmetry नहीं होती, इसको अब हम मजीद fold नहीं कर सकते, क्योंकि इसके अंदर line of symmetry बिल्कुल खतम होगी है, तो जो hexagon है, वो कितनी transformations उसके उपर लगी है, ठीक है, इसको अगर हम एक transformation समझें, ठीक है, यह एक ऐसी transformation है, जो किसी भी polygon को उसकी line of symmetry के cross fold करती है, तो hexagon के उपर दो transformations लगी है, ठीक है, तो hexagon दो transformations के बाद किसमें चला गया है, एक finitely foldable objects की class में चला गया है तो I hope आपको यह categorization polygons की समझ आगी होगी, और अगर आपको इस से related कोई भी चीज़ net की ओपर या कहीं पर भी मिलती है, तो वो comments में लाजमी share के जीगा, और अगर आप किस चीज़ किसमें नहीं समझ आई, तो वो भी आप लो comments में लाजमी शेयर के जीगा, और अगर आप comments में लाजमी पूछे, thank you